पीएम मोदी का संसदीय क्षेत्र वाराणसी, जहाँ विराजते हैं बाबा काशी विश्वनाथ, जहाँ बहती है माँ गंगा की अविरल धारा, जहाँ मिलता है धर्म, अध्यात्म और संस्कृति का संगम। समूची दुनिया कोरोना से त्रस्त है, ऊपर से चक्रवाती तूफानों का कहर। मुश्किल के इस घड़ी में ग्रह नक्षत्रों की बदलती चाल और 21 जून को पड़ने वाला सूर्य ग्रहण। ऐसे में काशी से ज्योतिषाचार्य Rshi Triwedi की भविष्यवाणियों ने दिए बड़े संकेत। ज्योतिष से जुड़े हर सवाल के दिए जवाब। ग्रहण काल के नकारात्मक प्रभाव से खुद को कैसे बचाएँ?
पाँच जुलाई को जो ग्रहण पड़ रहा है, यानी आषाढ़ी पूर्णिमा को जो ग्रहण पड़ रहा है, वो चंद्र ग्रहण है। मैंने बताया कि इन ग्रहणों का जो दो, दोनों चंद्र ग्रहण पड़ रहे हैं, इनका धर्मशास्त्रीय प्रभाव नहीं है। धर्मशास्त्र के अनुसार ये दो, दो जो दोनों चंद्र ग्रहण पड़ रहे हैं, इनका प्रभाव नहीं है। चूँकि यह खगोलीय घटना है तो खगोलीय घटना जब भी होती है तो निश्चित रूपेण धरती पे इसका कुछ न कुछ प्रभाव देखने को मिलता है, तो कहीं ना कहीं से कुछ न कुछ इसका दुष्प्रभाव देखने को मिलेगा। चूँकि ये तीनों ग्रहण जो है एक महीने के अंदर में ही पड़ रहे हैं, शास्त्रों के अनुसार जल्दी जल्दी ग्रहण का पड़ना धरतीवासियों के लिए शुभ नहीं होता।
ग्रहण काल में किन राशियों की बदल जाएगी तकदीर?
सूर्य ग्रहण का प्रभाव होता है तो कहा ही गया है, सूर्य ग्रह तो नाशनीयात पूर्वम याम चतुष्टम, हाँ चंद्र ग्रह तो यामस्रिन बाल वृद्धा तुर्य बने, अर्थात सूर्य ग्रहण पड़ता है तो उस समय में जो ग्रहण का प्रभाव होता है उसके लिए बारह घंटा पूर्व से सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण में नौ घंटा पूर्व से सूतक काल लगता है, उसमें उसका बचाव किया जाता है। लेकिन चूँकि ग्रहण का जो सबसे अधिक प्रभाव होता है वो ग्रहण, ग्रहण में दान का बड़ा महत्व होता है, तो राशिवार दान करें लोग, ग्रहों का जप इत्यादि करें तो निश्चित रूपेण ग्रहों का जो, ग्रहों का जो दुष्प्रभाव होगा वो उन जातकों पे कम मिलेगा, कम आएगा। जी, जैसे अब इन बारह राशियों पर देखा जाए तो बारह राशियों में जो ये सूर्य ग्रहण लग रहा है इक्कीस जून को, उस उनमें जो है मेष राशि वालों के लिए शुभद होगा। मेष राशि वालों के लिए आर्थिक पक्ष का, आर्थिक पक्ष का लाभ होगा, रुके हुए कार्य बनेंगे, अर्थात सब मिला के मेष राशि वालों के लिए अच्छा होगा। इनके लिए मंगल जनित चीज़ों का दान करना, अर्थात लाल मसूर, तांबे का पात्र इत्यादि दान करें। वहीं वृष राशि को देखेंगे तो वृष राशि के लिए यह ग्रहण जो है क्षति वाला है, यानी किसी भी ढंग की हानि हो सकती है कि कहीं भी धन का, किसी धन के लेन देन में सतर्कता रखें, आर्थिक पक्ष, आर्थिक पक्ष के प्रति सावधान रखें और शुक्र से जनित इनकी, शुक्र से जनित चीज़ों को इनको दान करना चाहिए। जैसे कपूर का दान कर दें, चावल का दान कर दें, उससे इनको लाभ होगा। वहीं मिथुन राशि की बात करें तो मिथुन राशि पर ही यह सूर्य ग्रहण 21 जून वाला होगा, जो मिथुन राशि के लिए बड़ा ही घातक होने वाला है। क्योंकि जिस राशि पे ग्रहण लगता है उस राशि वालों को विशेष घात होता है, चोट चपेट, स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहने की आवश्यकता है, किसी भी ढंग का अपयश इत्यादि हो सकता है। तो मिथुन राशि वाले जो जातक हैं वो गणेश वो, वो गणपतये नमः का जप करें और बुध का बुध का जो है बुध का ओम बुम बुधाय नमः का जप भी कर सकते हैं, हरी चीज़ों का दान करें। अब बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातकों के लिए जो है क्षति हानि का योग बनता है। इस इस जो है कर्क राशि वालों के लिए हानि का योग बनता है, तो किसी भी तरह की इनको हानि मिल सकती है। कहीं भी जो है यात्रा, धन का लेन देन या किसी भी ढंग का अचानक इनको हानि का योग बनेगा तो कर्क राशि वालों को दही पानी का दान करें, निश्चित रूप में लाभ होगा। वहीं बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि को देखेंगे तो सिंह सिंह राशि वालों के लिए यह ग्रहण ही बड़ा ही सुखद रहने वाला है। सिंह राशि वालों को इस ग्रहण में चतुर्दिक लाभ के योग बनेंगे, हर तरह से आर्थिक लाभ होगा, रुके हुए कार्य पूरे होंगे, बकाया धन की प्राप्ति होगी। भगवान भास्कर को, भगवान सूर्य को प्रसन्न करने के लिए ओम घृणी सूर्याय नमः का जप इत्यादि करें और गुड़ का दान करें, निश्चित रूपेण इनको भी लाभ होगा। वहीं कन्या राशि की बात करें तो कन्या राशि कन्या राशि के लिए यह ग्रहण लाभप्रद रहने वाला है। सुखद, कन्या राशि वालों के लिए यह ग्रहण सुखद रहेगा, यानी हर तरह से चतुर्दिक सुख की अनुभूति होगी। इस राशि वालों को जो है गायों को कुछ खिलाना पिलाना चाहिए, हरी चीज़ों को खिलाने से लाभ होगा। अब बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि के लिए यह ग्रहण बड़ा ही अशुभ रहने वाला है, क्योंकि सूर्य की सब सूर्य की जो है नीच राशि तुला राशि होती है। इस राशि वालों के लिए यह जो ग्रहण बड़ा ही हानिप्रद है। किसी भी ढंग का रिस्क न लें, न्यायालयी कार्यों, विवाद विवाद कार्यों में से दूर रहें, वाद विवाद से दूर रहें। और इस तुला राशि वालों के लिए सबसे अच्छा उपाय है कि दूध का दान करें, सफ़ेद वस्त्र का दान करें, वृद्ध महिलाओं को श्वेत साड़ी जो है इस ग्रहण में दान करें तो निश्चित रूप में उनको लाभ होगा। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि को वृश्चिक राशि वालों के लिए यह ग्रहण मृत्यु तुल्य कष्ट को देने वाला होगा। हर तरह से मानसिक पीड़ा होगी, हर तरह से बने बनाए कार्यों में विघ्न उत्पन्न होगा, जो है कहीं अचानक अचानक धन का व्यय भी हो सकता है, पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर पीड़ित रहेंगे। तो वृश्चिक राशि वालों को मसूर का दान, खड़ी खड़ी मसूर का दान लाल वस्त्र में बांधकर किसी ब्राह्मण को दान करना चाहिए, इससे इनको लाभ होगा। वहीं धनु राशि की बात करें तो धनु राशि वालों के लिए दाम्पत्य जीवन में, दाम्पत्य जीवन को लेकर तनाव हो सकता है, वैवाहिक जीवन में पति पत्नी में मनमुटाव या जो है पार्टनर से मनमुटाव की स्थिति बनेगी। इसको अच्छा रखने के लिए धनु राशि वाले बृहस्पति से संबंधित चीज़ों का दान करें, हल्दी का दान करें, चने की दाल का दान करें, लड्डू दान करें, केला दान करें, ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः मंत्र का जप करें तो उनको ये लाभ होगा। वह बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए यह ग्रहण बड़ा ही शुभद रहने वाला है और रुके हुए कार्य में जो अड़चने आ रही हैं उन कार्यों को यह यह जो ग्रहण है वह पूर्ण कराएगा। तो इस समय में जो है ओम शं शनैः नमः का जप करें भगवान शनिदेव के लिए और जो है लोहे से संबंधित चीज़ों का दान करें। वही कुंभ राशि की बात करें तो कुंभ राशि के लिए यह जो है जो यह ग्रहण होगा वह चिंता को देने वाला होगा, व्यथा को देने वाला होगा, अर्थात हर तरह से मानसिक तनाव मिलेगा। बच्चों को लेके, पति को लेके, पत्नी को लेके, माता को लेके, पाता पिता को लेके, मतलब कहीं से भी कुछ न कुछ इनको हमेशा चिंताएं घिरी रहेंगी। अतः कुंभ राशि वाले भी ओम शं शनैः नमः का जप करें और शनि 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 से जनित चीज़ों का दान करें। वहीं बात करते हैं आखिरी राशि मीन राशि की। मीन राशि वालों के लिए जो है यह ग्रहण व्यथा को देने वाला होगा, दुख को देने वाला होगा, कष्ट को देने वाला होगा। तो इस समय में ग्रहण के ग्रहण ग्रहण के पूर्व से लेकर ग्रहण के आगे तक में पंद्रह दिन आगे, पंद्रह दिन आगे तक का जो है इन लोगों मीन राशि वालों को सावधान रहना चाहिए। इनको किसी भी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहिए इस समय में। आर्थिक पक्ष को लेकर बहुत सावधान रहना चाहिए और घर में किसी का अगर स्वास्थ्य अगर गड़बड़ चल रहा हो तो उनके स्वास्थ्य पे विशेष ध्यान देना चाहिए। भगवान बृहस्पति को प्रसन्न करने के लिए ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः का जप करें, साथ ही पीली चीज़ों का दान करें, केला, लड्डू, चने की दाल इत्यादि का दान करें। निश्चित रूपेण मीन राशि वालों का भी अच्छा होगा।
छह ग्रहों की वक्री चाल क्या देश दुनिया पर लाएगी कोई बड़ी मुसीबत?
देखा जाए तो ग्रहण एक खगोलीय घटना होती है। दुर्भाग्यतः जो है ज्येष्ठ पूर्णिमा को प्रथम चंद्र ग्रहण, आषाढ़ अमावस्या 21 जून को सूर्य ग्रहण एवं आषाढ़ी पूर्णिमा 5 जुलाई को चंद्र ग्रहण पड़ रहा है। देखा जाए शास्त्रों में कहा गया है कि जो ग्रहण दिखता है उसका प्रभाव होता है। इतना जल्दी जल्दी ग्रहण पड़ना ये बहुत शुभ नहीं होता, लेकिन धर्मशास्त्री जो धर्मशास्त्रों का जो अपना आधार है उसके आधार पे इन तीन ग्रहणों में जो दो, दो चंद्र ग्रहण होंगे उनका प्रभाव धरती धरती पर कम पड़ेगा चूँकि धर्मशास्त्र के अनुसार। लेकिन चूँकि एक महीने में तीन ग्रहण पड़ रहा है, यह एक खगोलीय घटना है और निश्चित रूपेण जब भी खगोल में कोई घटना होती, घटना घटती है तो उसका धरतीवासियों पर प्रभाव पड़ता है। तो निश्चित रूपेण 21 जून वाला जो सूर्य ग्रहण है वो खग्रास सूर्य ग्रहण है, जो पूरे समूचे भारत में दृश्य होगा, जिसका प्रभाव पूर्ण रूप में पड़ना ही पड़ना है। लेकिन जो ये चंद्र ग्रहण है खगोलीय घटना के चलते कुछ थोड़ा बहुत प्रभाव जरूर पड़ेगा, लेकिन धर्मशास्त्र के अनुसार इसका प्रभाव नहीं पड़ता है। दूसरी जो सबसे बड़ी बात है, अगर हम देखें जो ये 21 जून का जो खग्रास सूर्य ग्रहण पड़ रहा है, यह सूर्य ग्रहण धरती के लिए बड़ा ही घातक सिद्ध होने वाला है, क्योंकि खगोल मंडल में, आकाश मंडल में इस समय कई ग्रह वक्री होंगे। देखा जाए तो 10 मई को शनि वक्री हो गए, 11 को बृहस्पति वक्री हो गए और 12 को जो है आपके जो है शुक्र वक्री हो गए। अर्थात 10, 11, 12 मई को तीन ग्रह वक्री हो गए आकाश मंडल में। वहीं 17 जून को बुध भी वक्री हो जाएगा, जो 21 जो 11 जुलाई को फिर मार्गी होंगे। अर्थात राहु केतु वक्री रहते हैं। सब मिला के देखें तो 21 जून को इस बार जो है जो एक ग्रहण लगेगा वह मिथुन राशि मृगशिरा नक्षत्र में होगा और उस ग्रहण के समय में छह ग्रह वक्री होंगे, जो धरतीवासियों के लिए ठीक नहीं होगा। हमारे यहाँ धर्मशास्त्र में कहा गया, अगर दो या तीन ग्रह वक्री होते हैं तो धरती पर जो है राजाओं का आपस में युद्ध होता है, प्राकृतिक आपदाएं घटती हैं। वहीं अगर चार या पांच ग्रह वक्री हों तो निश्चित रूप में प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, भूकंप इत्यादि या किसी भी ढंग की अप्राप्तिक अप्राकृतिक आपदा, सुनामी इत्यादि आने की आशंका बनी रहती है। निश्चित रूपेण 21 जून के इर्द गिर्द जो है इसका प्रभाव रहेगा। वहीं शास्त्रों के अनुसार अगर बात करें तो जो ग्रहण पड़ता है उसके पंद्रह दिन पूर्व से लेके पंद्रह दिन आगे तक, अर्थात पाँच जून से लेके छः जुलाई तक ये जो सूर्य ग्रहण होगा इसका बड़ा प्रभाव होगा और उसी समय सभी ग्रह वक्री भी होंगे। तो निश्चित रूपेण इस समय में धरती धरतीवासियों को, भारत सहित सभी लोगों को सावधान रहने की आशंका सावधान रहने की आवश्यकता है। इस समय कुछ घटनाएं घटने की आशंकाएं बन रही हैं, जैसे युद्ध युद्ध इत्यादि।
क्या अमेरिका चीन के रिश्तों पर पड़ेगा ग्रहण का प्रकोप?
ये देखिए, ये जो तीन ग्रहण पड़ रहे हैं और ये जो छह ग्रह वक्री हो रहे हैं, इसका प्रभाव प्रभाव जो है चाइना, अमेरिका सहित पूरे विश्व में जो है इसका प्रभाव नहीं, दुष्प्रभाव पड़ना है, जो युद्ध या भूकंप के रूप में देखने को मिलेगा, जिससे भारी जनधन की हानि होने की आशंका बनी हुई है।